जिस तरह से प्रधानमंत्री मोदी जी इस देश के सबसे भरष्ट नेताओं को E.D. और C.B.I. से डराके या पैसों का लालच देके दूसरी पार्टियों से तोड़ तोड़ के अपनी पार्टी में शामिल कर रहे हैं, क्या मोहन भागवत जी उनसे सहमत हैं। प्रधानमंत्री जी ने कहा कि अजीत पवार पे सत्तर हजार करोड रुपए के घोटाले का आरोप है। हम इनको जेल भेजेंगे। 27 जून 2023 पांच दिन के बाद दो जुलाई को उनकी अपने उनको अपनी सरकार में शामिल करके उनको मुख्यमंत्री बना लिया। मैं इन से पूछना चाहता हूं कुछ शरम आती है। मैं RSS वालों के उपर ज्यादा दया आती है। उन्होंने कई होने अपनी जिंदगी RSS के लिए दे दी। और अब उनको अब टिकेट नहीं मिलती। कॉंग्रेस वालों को इसको उसको लाला के टिकते देते हैं उनका काम दरी बिचाने का रह गया। वस कभी कॉंग्रेसियों के लिए दरी बिचाते हैं कभी NCP वालों के लिए दरी बिचाते हैं कभी शिवसेना वालों के लिए दरी बिचाते हैं। मैंने चार-पांच दिन पहले मोहन भागवजी को एक चिठी लिखी थी। उस चिठी में मैंने मोहन भागवजी से पांच मुद्दों की बात की थी और उसमें एक मुद्दा ये भी था कि जिस तरह से प्रधानमंतरी मोदी जी इस देश के सबसे भरष्ट नेताओं को E.D. औ के अपनी पार्टी में शामिल कर रहे हैं क्या मोहन भागवजी उनसे सहमत हैं मोदी जी ने खुद कुछ दिन पहले जिनको भ्रष्टाचारी बोला अमित्शा जी ने खुद कुछ दिन पहले जिनको भ्रष्टाचारी बोला भारती जनता पार्टी ने खुद जिन लोगों को कुछ दिन पहले भृष्टाचारी बोला कुछ दिन के बाद उनको अपनी पार्टी में शामिल करा लेते हैं 27 जून 2023 को प्रधान मंत्री जी ने कहा कि अजीत पवार पे 70 हजार करोड रुपए के घोटाले का आरोप है हम इनको जेल भेजेंगे 27 जून 2023 और पांच दिन के बाद 2 जुलाई को उनकी अपने उनको अपनी सरकार में शामिल करके उनको मुख्या मंत्री बना लिया मैं इन से पूछना चाहता हूँ कुछ शरम आती है चलो हम तो सारे के सारे खराव हैं पर आपका प्रधान मंत्री 27 जून को जिस आदिमी पे 70 हजार करोड रुपए के ब्रश्टाचार का रोप लगाता है और पांच दिन के बाद 2 जुलाई को उसको अपना उप्बुख्या मंत्री बना लेता है क्या मूँ दिखाते हो यार जब अपनी गली में अपने घर जाते हो आप लोग पूरी दुनिया को क्या मूँ दिखाओगे कि ऐसे ऐसी पार्टी में आप लोग हो 22 जुलाई 2015 को भार्टे जनता पार्टी एक वो निकालती है असाम के अंदर उसमें कहती है कि हिमन्त बिश्व शर्मा बहुत बड़ा प्रष्टा चारी है 22 जुलाई 2015 को और एक महीने के बाद 23 अगस 2015 को उसको अपनी पार्टी में शामिल कर लेता है ऐसे 25 नगीने हैं मोदी जी के हीरे हैं जो चुन-चुन के मोदी जी ने दूसरी पार्टी उसे इकटे किया है ये मोदी जी के बहुत करीब हैं चुन-चुन के वो दूसरी पार्टी उसे लेके आए उनके उपर जितना कचरा था गंद था सारा साफ किया मोदी जी ने सारे केस उनके दोए अजीद पवार NCP के होते थे इनके उपर Economic Offenses Wing का केस था E.D. का केस था दोनों केस बंद करवा दिये मौधी जी ने प्रफुल पटेल NCP के नेता थे CBI का केस था E.D. का केस था दोनों केस बंद करवा दिये मौधी जी ने अपनी पार्टी में शामिल कर लिया प्रदानमंत्री जी ने प्रताप सरनायक शिव सेना का नेता था इस पे एडी का केस था ए और डबल्यू का केस था दोनों केस बंद करवा दिये मोदी जी ने आप इस बीजेपी में शामिल कर लिया हेमंत बिश्व शर्मा कॉंग्रेस का नेता था, CBI का केस था, ठंडे बस्ते में डाल दिया, इसको अपनी पार्टी में शामिल कर लिया, हसन मुश्रिफ, NCP का नेता था, ED का केस था, ठंडे बस्ते में डाल दिया, मोधी जी ने इसको अपनी पार्टी में शामिल कर लिया, भावना गवाली, शिवसेना की नेता थ पे यामिनी और यश्वंत जादव शिवसेना के नेता थे एडी का केस था इनका केस ठंडे बस्ते में डाल दिया सीएम रमेश, रविंदर सिंग, संजय सेट, शुविंदू अधिकारी, के गीता, शोवन चैटर जी, छगन भुजबल, कृपा शंकर सिंग, दिगांबर कामत, अशोक चवान, नवीन जिंदल, तपसरे, अर्चना पाटिल, गीता कोडे, बाबा सिद्की, जोती मिंडा, सुज सुजान चौधरी, सुजाना चौधरी, ये इनकी इमानदारी है, ये जीरो टॉलरेंस है, शरम नहीं आती रहा, लाल के लिए के ओपर खड़े होके पूरे देश को बेको बनते हैं, कहते हैं इमानदार हैं, बरश्टाचार के खिलाफ लड़ाई लड़ रहें, ये 25 नगीन परचारक कहते हैं उनको जिनोंने अपनी जिन्दगी जो है वो आरेसस को दी है, वो जब घर घर जाते होंगे, क्या कहके वो जनता का सामना करते होंगे, कि जिस आदमी को प्रधान मंतरी ने दो दिन पहले कहा कि सतर अजार करोड का गोटाला हो गया, सारे बीजेपी वाले आरेसस वालों ने वाटसेप गरूप पे उसको बेजा, लोगों को कि सतर अजार करोड का गोटाला आज प्रधान मंतरी ने पांच दिन बाद उसको अपने याश शामिल करके उसको मुख्या मंतरी बना दिया, क्या शकल दिखाते हैं ये लोग, मैं पूछना चाहता हूं सा उसको अपनी जिन्दगी आरेसस के लिए दे दी, और अब उनका एक ही का, उनको अब दिकेट नहीं मिलती, कांग्रेस वालों को इसको लाला के टिक्ते देते हैं, उनका का काम दरी बिचाने का रहे गया, वस कभी कांग्रेसियों के लिए दरी बिचाते हैं, कभी एंसीप की चोरियां की टौपल की सरकारों को उखाड़ के ठेका मार्च शुब्राइब लैके मार्च 2022 से लेके मार्च 2 2024 तक प्रधान मंतरी मोदी जी जी ने 13 राज्य सरकारों को पंद्रा बार गिराने की कोशिश की और उसमें से दस सरकारों को गिराने में सफल हो गए ये सरकारे नहीं गिराई ये सरकारों की चोरी की है एडी और सी बी आई को भेज के उनको धंकी दे के उनको लालच लेके पैसे से ख़ई के उनकी सरकारों की चोरी की है इन लोगों ने ये कोई मामूली वो न कोई सब्सक्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए योस 24